नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news। SPN9news में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। अडानी उद्योग समूह के गौतम अडानी ने गुरुवार रात एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार से मुंबई में उनके घर पर मुलाकात की है। करीब आधे घंटे तक चली इस मुलाकात के दौरान एनसीपी प्रमुख यहां पर उनसे मिलते नजर आए हैं और साथ ही साथ एनसीपी सांसद सुप्रिया सुले भी मौजूद थी। हालांकि इस दौरे को लेकर कोई आधिकारिक जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन राजनीतिक गलियारों में इस मुलाकात से एक नई चर्चा शुरू हो चुकी है। दरअसल कुछ दिन पहले धारावी पुनर्विकास के मुद्दे पर शिवसेना पार्टी ने मार्च निकाला। इस मार्च पर जहां राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप हो रहे थे, वहीं एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार ने गौतम अडानी की तारीफ कर सबका ध्यान अपनी ओर खींचा था। शरद पवार ने बारामती से टैंक के सेंटर के निर्माण में 25 करोड़ के योगदान के लिए अडानी का आभार व्यक्त किया था। गुरुवार रात करीब 9 बजे तक राजनीतिक गलियारों में इस बात को लेकर चर्चा चल रही थी कि आखिरकार गौतम अडानी सिल्वर ओक पहुंचे हैं। बहुत बड़ी बात यहां पर बताई जा रही है। एक और जहां विपक्ष के इंडिया अलायंस के घटक दल लगातार उद्योगपति गौतम अडानी के खिलाफ रुख अपनाए हुए हैं, वहीं दूसरी ओर देखा जा रहा है कि शरद पवार ने हमेशा गौतम अडानी का समर्थन किया। राहुल गांधी ने उद्योगपति गौतम अडानी की संसद की संयुक्त समिति से जांच कराने की मांग की थी। शरद पवार ने राहुल की इस मांग का विरोध किया था। इसीलिए इंडिया गठबंधन में कांग्रेस, शिव सेना, यूटीपी समूह की ओर से अडानी को लगातार निशाना बनाए जाने के बावजूद शरद पवार ने अपना स्टैंड बरकरार रखा। इसी बीच आपको बता दें कि यहाँ एनसीपी प्रमुख शरद पवार और उद्योगपति गौतम अडानी की मुलाकात के बाद क्या यहाँ इंडिया गठबंधन में तकरार देखने को मिलेगी या नहीं, हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और देखते रहिएगा SPN9news। धन्यवाद।